So good morning, good evening, good afternoon, good night. कैसे हैं सभी लोग? सभी लोगों को मेरा नमस्कार जब भी आप मेरी वीडियो देख रहे हैं। सो, बच्चे आपको मैंने बताया था लास्ट टाइम हमने एक वीडियो डाली थी जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि जो क्लास टेंथ पास कर रहे हैं बच्चे या जो पास कर चुके हैं, अब वो अपनी इलेवंथ में किस तरह से स्ट्रीम को चुने, ठीक है। तो मैंने उस पर स्ट्रीम सिलेक्शन पे बहुत डीप डिस्कशन करा था, जो कि लगभग चालीस से पचास मिनट की वीडियो थी, जहाँ पर मैंने आपको बताया कि एक स्ट्रीम सिलेक्शन करने के लिए किन किन मायनों को और किन किन चीज़ों को ध्यान रखना चाहिए, जिससे अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मेक श्योर प्लीज़ आप वहाँ जाएँ, जहाँ पर आपको स्ट्रीम सिलेक्शन करने में अगर आपको कंफ्यूजन है, अगर आप क्लियर हैं बेटे तो आपको किसी वीडियो वगैरह की जरूरत नहीं है, बट इवन अगर आप कंफ्यूजन है और आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या लेना चाहिए क्या नहीं, सो आप प्लीज़ मेक श्योर वो उस वीडियो को देखो। और मैं वादा करता हूँ या मैं श्योर हूँ कि आपकी कई हद तक प्रॉब्लम वो वीडियो सॉल्व कर देगी। बाकी इस वीडियो में जो आज का मेरा मोटिव रहने वाला है, मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था कि कुछ बच्चों को स्ट्रीम सिलेक्शन वो शुरू से करके रखते हैं कि मुझे पता है कि मुझे क्या स्ट्रीम लेनी है, या फिर उनका बेसिकली उनका स्ट्रीम अगर क्लियर नहीं होता तो उनको पता होता है कि मुझे आने वाले फ्यूचर में क्या करना होता है। सो, आने वाले फ्यूचर में उनको जो भी करना होता है, जैसे कोई भी करियर ऑप्शन है, फॉर एग्जांपल कोई बच्चा बीसीए करना चाहता है, ठीक है, या कुछ भी करना चाहता है, है ना। सो, कौन सी स्ट्रीम लूँ सर जिससे मैं बीसीए कर सकता हूँ? सो आर्ट्स भी ले सकते हो, कॉमर्स भी ले सकते हो और साइंस भी ले सकते हो, तीनों से ही आप बीसीए कर सकते हो, ठीक है। सो, ऐसे बच्चों का कंफ्यूजन होता है कि सर कौन सी स्ट्रीम से अब मेरा मेरा विजन तो मेरे को क्लियर है, लेकिन मुझे ये नहीं पता उस विजन के लिए कौन सी स्ट्रीम सही रहेगी या कौन सी स्ट्रीम चुननी चाहिए। सो, मैंने मैंने आपको उस वीडियो में बोला था कि मैं एक छोटी सी वीडियो लाऊंगा जहां पर मैं आपको स्ट्रीम वाइज उनकी करियर अपॉर्चुनिटीज लिख दूंगा कि किस स्ट्रीम के से आप कौन से करियर्स चुन सकते हैं। बाकी यहाँ पर मैंने बेस्ट ऑफ जो बहुत ज़्यादा यूज, बहुत ज़्यादा जो ट्रेंड में करियर्स हैं उनको लिखा हुआ है, जैसे साइंस में नॉन मेडिकल के आगे आप क्या कर सकते हो, बीटेक कर सकते हो, बी कर सकते हो, एनडीए, बी आर्किटेक्चर कर सकते हो, बीसीए कर सकते हो, टीचर लाइन कर सकते हो, बी फार्मा कर सकते हो, बीएससी कर सकते हो, बीबीए कर सकते हो, बीएचएम कर सकते हो। ये होटल मैनेजमेंट का कोर्स है बेटा। अच्छा, बी आर्क मैंने दो बार लिख दिया। और भी बहुत सारी चीज़ें आप एक्सेट्रा एक्सेट्रा आप और भी चीज़ें कर सकते हो। अच्छा, यहाँ पर इसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया था कि जो साइंस के स्टूडेंट होते हैं वो कॉमर्स की चीज़ें भी कर सकते हैं और आर्ट्स की भी कर सकते हैं। और जैसे कि यहाँ पर मैंने एक नोट डाला हुआ है कि आ, कोई भी स्टूडेंट किसी भी तरह का, मतलब कोई भी स्ट्रीम का स्टूडेंट हो सकता है, वो हो सकता है जो किसी भी तरह का गवर्नमेंट एग्जामिनेशन दे सकता है। रिस्ट्रिक्टेड कुछ गवर्नमेंट एग्जामिनेशन में कुछ क्राइटेरियाज होते हैं, जैसे कुछ साइंस वालों के लिए होते हैं और कुछ कई बार कॉमर्स वाले या आर्ट्स वालों के लिए भी हो सकते हैं। बेसिकली साइंस वालों के लिए कुछ एग्जामिनेशन गवर्नमेंट ने बांधे हुए कि सिर्फ उसको साइंस वाले बच्चे दे सकते हैं। बाकी मैक्सिमम खासकर यूपीएससी हो गया या आपका एसएससी एग्जामिनेशन हो गया, ये किसी भी स्ट्रीम का बच्चा दे सकता है। सो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं वीडियो को ज़्यादा लंबे नहीं रखने वाला क्योंकि मैं आपको मैक्सिमम बातें जो स्ट्रीम सिलेक्शन से रिलेटेड है वो मैं आपको प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ। और मैंने वहाँ पर बोला था कि मैं एक छोटी सी वीडियो लाऊंगा जहाँ पर मैं आपको करियर अपॉर्चुनिटीज़ स्ट्रीम वाइज लेके आऊँगा। हाँ, अगर कोई करियर अपॉर्चुनिटी यहाँ पर या कोई अगर कोर्स छूट रहा हो मेरे से जो कि आप पूछना चाहते थे कि वो क्या इस stream से हो सकता है, तो मैं उसके लिए माफ़ी भी चाहूँगा। आप मुझे कमेंट करके वो चीज़ पूछ सकते हैं। मेक श्योर मैं विद इन वन से टू डेज़ में हर बार, मतलब कई बार मैं बिजी रहता हूँ तो इसलिए देख नहीं पाता, बट मैं कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आपकी वीडियो का रिप्लाई दे दूँ, आपके कमेंट का रिप्लाई दे रहा हूँ, सॉरी, ठीक है। सो आप इसका स्क्रीन शॉट ले लो जल्दी से। और बाकी ये वीडियो हम बहुत छोटी रख रहे हैं, आज की वीडियो में इतना ही है।